Hello friend, good afternoon to all of you. Welcome to healthy India channel. आज हम जानेंगे सत्तू के बारे में। गर्मियों के टाइम में सत्तू का सेवन करना अमृत के समान है, क्योंकि इसका नेचर ठंडा है, जिसकी वजह से ये आपकी बॉडी की हीट को रेगुलेट करेगा और हीट स्ट्रोक से आपको बचाएगा, यानी लू से आपको बचाएगा। तो गर्मियों में होने वाली प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको सत्तू का सेवन तो ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा इसमें कैल्शियम अच्छे अमाउंट में पाया जाता है, जो कि हमारी बोन को स्ट्रॉन्ग बनाएगा और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी प्रॉब्लम से प्रिवेंट करेगा। यानी अगर आप अपनी हड्डियों को हमेशा मजबूत बनाना चाहते हैं तो आपको चने के सत्तू का इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप वेट लॉस करने की सोच रहे हैं तो भी आपको चने के सत्तू का सेवन करना चाहिए। ये आपकी बॉडी में जाकर एक्स्ट्रा फैट को ईजिली कट करेगा। इसमें आप काली मिर्च, जीरे को ऐड करके लें। प्लस chane ka sattu एनीमिया पेशेंट के लिए बेस्ट माना गया है। अगर आपको खून की कमी है तो उस कंडीशन में आप चने का सत्तू का इस्तेमाल करें। इसमें आयरन, कॉपर दोनों ही अच्छी अमाउंट में पाए जाते हैं, जो कि आपकी बॉडी में जाकर रेड ब्लड सेल्स को तेज़ी से इंक्रीज़ करेगा। ये बिहार का फेमस ड्रिंक माना जाता है, तभी तो बिहारी लोगों का माइंड इतना शार्प होता है। ये हाईली न्यूट्रिशियस है, जिसकी वजह से उनका ब्रेन हमेशा शार्प रहता है और उनकी कंसंट्रेशन पावर इंक्रीज रहती है। प्लस अगर किसी को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में भी चने का सत्तू लेना उनके लिए सबसे बेस्ट है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स लो है, प्लस ये फाइबर रिच है, जिसकी वजह से ये ब्लड शुगर लेवल को रिड्यूस करेगा और इंसुलिन के सिक्रीशन को इम्प्रूव करेगा। यानी अगर चने के सत्तू का इस्तेमाल डायबिटीज़ पेशेंट करते हैं तो उनकी डायबिटीज़ की प्रॉब्लम धीरे-धीरे सॉल्व हो जाएगी। इसमें विटामिन बी कॉम्प्लेक्स अच्छी अमाउंट में पाए जाते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं या ब्रेन रिलेटेड कोई भी वर्क करते हैं तो आपको चने के सत्तू का इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर आपको नींद नहीं आने की प्रॉब्लम है तो भी आपको इसी का इस्तेमाल करना चाहिए। चने के सत्तू का इस्तेमाल एक साइड तो वेट लॉस करने में किया जाता है, जो कि आप sattu drink के रूप में करते हैं, लेकिन अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं तो आप इसी का इस्तेमाल देसी घी के साथ करें। ये बॉडी वेट को इंक्रीज़ करने में हेल्प करेगा, ये मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाएगा। तो डिपेंड करता है आप इसे कैसे ले रहे हैं। ये रेस्पिरेटरी डिजीज़ को ट्रीट करने में भी बेस्ट माना जाता है। अगर आपको अस्थमा या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल करें। ये आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा म्यूकस को ईजिली फ्लश आउट कर देगा। प्लस अगर आपको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, यानी जॉइंट पेन की प्रॉब्लम होना या जॉइंट में स्वेलिंग की प्रॉब्लम होना, ये दोनों ही कंडीशन में बेस्ट वर्क करता है। इसके अलावा चने के सत्तू की सबसे बेस्ट क्वालिटी है कि आपकी आर्टरीज को क्लीन रखेगा और आपकी बॉडी में कहीं भी ब्लॉकेज होने से रोकेगा। तो अगर आप इसका इस्तेमाल डेली करते हैं तो आप हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम से ईजिली खुद को बचा सकते हैं।
प्लस अगर आप gym जाते हैं तो उस कंडीशन में मसल स्टिफनेस की प्रॉब्लम होना बहुत कॉमन है, तो इसे ट्रीट करने के लिए भी आपको chane ka sattu का ही इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें मौजूद मैग्नीशियम मसल्स को रिलैक्स करेगा और मसल स्टिफनेस की प्रॉब्लम को नेचुरली ट्रीट करेगा। ये लीवर के लिए बहुत healthy है। ये आपके लीवर के फंक्शन को इम्प्रूव करेगा और अगर आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम है तो भी आप इसका इस्तेमाल करें। ये बेस्ट ड्रिंक है आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए। ये किडनी के लिए बेस्ट है, लेकिन याद रखें अगर आपको किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में एक बार अपने डॉक्टर से पूछ करके ही इसका इस्तेमाल करें। आयुर्वेद के अकॉर्डिंग ये हमारी बॉडी में कफ और पित्त को बैलेंस करेगा और वात को बढ़ाएगा। तो ऐसी कंडीशन में जब भी आप सत्तू का इस्तेमाल करें उसमें आप जीरे पाउडर को ऐड करें ताकि आपकी बॉडी का वात बैलेंस रहे, या फिर आप चाहें तो एक चम्मच देसी घी को ऐड कर सकते हैं। ये बॉडी के वात को बैलेंस करेगा, यानी अगर आप इस तरीके से ड्रिंक बनाकर लेते हैं तो त्रिदोष आपकी बॉडी के बैलेंस रहेंगे। सत्तू आपके बालों के लिए भी बेस्ट माना गया है। ये बालों से जुड़ी हर प्रॉब्लम को नेचुरली ट्रीट करेगा, चाहे वो डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो या फिर ड्राई हेयर की प्रॉब्लम हो, ये दोनों ही प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा और हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करेगा। इसके अलावा ये आपकी स्किन के लिए भी बेस्ट माना गया है। इसकी एक और सबसे बड़ी क्वालिटी जिसके लिए सत्तू को पिया जाता है, ये पेट से जुड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए नंबर वन है। यानी अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है या फिर एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो इन सभी कंडीशन में आप सत्तू का इस्तेमाल करें। ये आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा और इंटेस्टाइन में जो भी टॉक्सिन है उसे बॉडी से फ्लश आउट करेगा। बस एक बात याद रखें, इसका सेवन मॉडरेट अमाउंट में ही करें। अगर आप ज़्यादा अमाउंट में इसको लेंगे तो इससे आपकी बॉडी का वात इम्बैलेंस हो सकता है, जिससे आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है। इसके इतने सारे बेनिफिट जानने के बाद अब बारी आती है इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट जानने की। एक बात हमेशा याद रखें, सत्तू लेने के तुरंत बाद कभी भी पानी ना पिएं और गर्मियों के टाइम में कोशिश करें मीठा सत्तू का सेवन करें। ये आपकी बॉडी में पित्त को शांत करेगा, लेकिन मीठे में आपको चीनी को ऐड नहीं करना है। इसमें आप मिश्री को ऐड करें जो कि आपकी बॉडी की हीट को नॉर्मल रखने में हेल्प करेगी। प्लस खाना खाने के तुरंत बाद कभी भी सत्तू का सेवन नहीं करना चाहिए। ये आपको ब्लोटिंग, क्रैम्प जैसी प्रॉब्लम को क्रिएट कर सकता है। इसे रात में अवॉइड करें। ये सत्तू लेने का सही टाइम नहीं है। सत्तू लेने का सबसे बेस्ट टाइम दोपहर को माना गया है। सो फ्रेंड, आई होप आपको कुछ नया जानने को मिला हो सत्तू के बारे में और आप इस गर्मियों में सत्तू को खुलकर एंजॉय कर पाएँ। So friend, that is it for the day. I hope you like my session. If you like it, then please subscribe it and share with your friends and family members. Till then, stay safe, stay healthy, have a good day.